दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, चाइना ने लगातार सातवीं बार गोल्ड के अंदर एक बहुत ही अच्छी खरीदारी की है। चाइना ने मई 2023 में 16 टन सोने को खरीदा है, यानी कि चाइना कंटिन्यूअसली गोल्ड के अंदर खरीदारी कर रहा है। उसी तरह से मई 2023 में आप देख सकते हो, रशिया ने भी गोल्ड के अंदर एक अच्छी खरीदारी की है। मई 2023 में इंडिया ने भी गोल्ड के अंदर खरीदारी की है। दोस्तों, हम आपको जो ये जानकारी बता रहे हैं वो एक वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के सीनियर एनालिस्ट की जानकारी है, यानी कि ये जानकारी ऑथेंटिकेट है। गोल्ड के अंदर जो ये रशिया, चाइना और इंडिया कंटिन्यूअसली खरीदारी कर रहे हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों रशिया, चाइना और इंडिया तीनों BRICS Nations में आते हैं। और जैसे कि आपने सुना होगा, BRICS नेशन शायद उनकी खुद की करेंसी लाने जा रहे हैं, वो पॉसिबली गोल्ड से बैक होगी, यानी कि गोल्ड से सपोर्टेड होगी। तो अगर ये तीनों देश गोल्ड के अंदर लगातार खरीदारी कर रहे हैं तो वो गोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, ऐसा हमें लगता है। दोस्तों, आज अमेरिकन बॉन्ड मार्केट के अंदर छुट्टी है। जैसे कि आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो, बॉन्ड मार्केट हॉलीडेज के अंदर आज जून तीन की छुट्टी होती है, जो 19 जून 2023 को होता है। तो आज हमें बॉन्ड मार्केट से कोई भी संकेत नहीं मिलेगा गोल्ड एंड सिल्वर के लिए। तो पॉसिबली गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर एक साइडवेज काम इंटरनेशनल मार्केट में हो सकता है। दोस्तों, अभी जो आप वीडियो के अंदर देख रहे हो वो डॉलर इंडेक्स का डेली चार्ट है। डॉलर इंडेक्स के अंदर आज दूसरे दिन तेजी दिख रही है, लेकिन जैसे कि हमें पता है कि डॉलर इंडेक्स के अंदर पिछले तीन दिनों में एक बहुत ही बड़ी गिरावट आई है, तो ये तेज़ी उसके सामने बहुत ही छोटी है। अभी जो चार्ट आप वीडियो के अंदर देख रहे हो वो डॉलर इंडेक्स का एक घंटे का चार्ट है। आप देख सकते हो एक बहुत ही बड़ी गिरावट के बाद डॉलर इंडेक्स अभी राइजिंग वेज पैटर्न में ऊपर आया है। अगर आने वाले घंटों में डॉलर इंडेक्स ये राइजिंग वेज पैटर्न से ब्रेकडाउन देता है तो डॉलर इंडेक्स के अंदर गिरावट और बढ़ेगी, जो गोल्ड एंड सिल्वर के लिए पॉजिटिव होगा। गोल्ड के लिए हमने आपको हमारे वीडियो से क्लियरली बताया है कि गोल्ड जब तक 1935 डॉलर के ऊपर है, हमारा नज़रिया तेज़ी का है। गोल्ड अगर 1935 डॉलर के नीचे क्लोजिंग देता है तो ही आने वाले दिनों में गोल्ड के अंदर गिरावट बढ़ सकती है। और अगर गोल्ड आने वाले दिनों में एक हज़ार नौ चौरासी डॉलर को ऊपरी तरफ तोड़ता है तो गोल्ड के अंदर नई तेज़ी की शुरुआत होगी। सिल्वर के लिए भी हमने आपको क्लियरली बताया है कि 23.25 डॉलर ये महत्वपूर्ण सपोर्ट है और सिल्वर जब तक इसके ऊपर है हमारा नज़रिया सिल्वर के अंदर भी पॉजिटिव है। अगर सिल्वर आने वाले दिनों में 24.50 डॉलर के ऊपर क्लोजिंग देता है तो सिल्वर के अंदर तेज़ी 25.35 डॉलर तक बढ़ सकती है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.